वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पंकज भट्ट ने कैंप कार्यालय में जिले के सभी थाना और चौकी प्रभारियों की बैठक लेकर अपराध समीक्षा की। इस दौरान एसएसपी ने बेहतर कार्य करने वाले पुलिसकर्मियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित भी किया। इसके बाद वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पंकज भट्ट ने बताया कि सभी थाना और चौकी प्रभारियों को लंबित विवेचनाओं को जल्द पूरा करने के निर्देश दे दिए गए हैं। साथ ही आपदा की दृष्टि से अब मानसून सीजन में दूरस्थ क्षेत्र के थाना और चौकियों में आपदा के उपकरण उपलब्ध कराए जाने के निर्देश दिए गए हैं। वहीं एसएसपी ने पर्यटन सीजन के चलते यातायात व्यवस्था चाक चौबंद किए जाने को भी कहा है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने कहा कि जिले में मिले अज्ञात शव की शिनाख्त कर लंबित पड़े मामलों के जल्द खुलासे के पहले भी निर्देश दिए गए थे, लेकिन अभी तक 19 शव ऐसे हैं जिनकी अभी तक शिनाख्त नहीं हो सकी है, जिनकी पहचान करने के निर्देश भी दिए गए हैं। एसएसपी ने कहा कि आगामी 26 जून को हल्द्वानी में भव्य मैराथन का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें भारी संख्या में पुलिस और उसके साथ साथ स्थानीय लोग प्रतिभाग करेंगे। वहीं अपील करते हुए कहा कि अधिक से अधिक लोग शामिल होकर स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हों। उन्होंने कहा कि 5 किलोमीटर लंबी मैराथन दौड़ का आयोजन किया जाएगा।
क्योंकि अभी हमारे जो है tourist season भी चल रहा है नैनीताल में और कैंची में भारी भीड़ अभी भी लगातार चल रही है। फोर्स द्वारा जो कैंची में बहुत अच्छा संचालन किया गया उसके लिए मेरे द्वारा पूरी फोर्स को आपका जो है प्रशस्ति पत्र और सम्मानित किया गया है, जिनके द्वारा बहुत महत्वपूर्ण कार्य किया गया। इसके अलावा हमने आपदा को लेकर के भी इसमें मीटिंग की है, क्योंकि पूर्व में जो घटनाएं हमारे संज्ञान में आई हैं उसको ध्यान में रखते हुए जो थाने दूरस्थ हैं उनमें आपदा के उपकरण और वाहनों की संख्या बढ़ाई जाएगी, उनमें थोड़ा प्रशिक्षित कर्मचारियों की संख्या बढ़ाई जाएगी। इसके अलावा जो क्राइम मीटिंग का फोकस रहा है वो विवेचनाओं के निस्तारण में और ख़ासकर जो गुमशुदा और लावारिस लाशें हैं उनको लेकर के इसमें फोकस किया गया है। हमारा जो पूर्व से स्मैक को लेकर के अभियान चल रहा था वो आगे जारी रहेगा, उसमें आगे बड़ी कार्रवाइयाँ देखने को मिलेगी। इसमें सभी थाना क्षेत्रों पे आगामी कावड़ और आपका जो आपदा सीजन है उसको ध्यान में रखते हुए फोकस किया गया। इसको 26 तारीख की प्रातः 6:30 बजे हम लोग करवा रहे हैं और इसमें हम सभी से उम्मीद करते हैं कि भारी संख्या में, क्योंकि ये ड्रग अवेयरनेस कैंपेन के रूप में इसको लिया जा रहा है और माननीय मुख्यमंत्री जी का जो पहले से विजन है उसको आगे बढ़ाने के लिए अवेयरनेस कैंपेन चलाया जा रहा है। तो हम हल्द्वानी के समस्त नागरिकों से उम्मीद करते हैं कि वो भारी संख्या में इसमें अपनी भूमिका लगाएंगे। ये 5 किलोमीटर की रेस है, इसमें आपका अलग अलग कैटेगरीज बनाई गई हैं और सभी कैटेगरीज में जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आएंगे उनको सम्मानित किया जाएगा।